हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का। आज के इस वीडियो में हम सितंबर 2023 की जो हमारी Pratiyogita Darpan मैगजीन रही है मंथली, उसको देखते हैं कि उसमें क्या-क्या करंट अफेयर हमारा रहा है जो कि एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं लोकसभा चुनाव 2024 में भाजपा जो सरकार है उसके विरुद्ध विपक्षी दलों ने एक गठबंधन बनाया है जिसको कि इंडिया नाम दिया गया है और इसकी फुल फॉर्म कई बार एग्जाम में पूछी जा सकती है। तो Indian National Development Inclusive Alliance, ठीक है, हिंदी में इसको कहेंगे भारतीय राष्ट्रीय विकासात्मक समावेशी संगठन, ठीक है। इसकी जो पहली बैठक हुई है वो बिहार के सीएम नीतीश कुमार के आवास पर हुई है, ठीक है, और अभी तक इसमें 26 दल इकट्ठे हुए हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम, देश के बाहर आईआईटी मद्रास ने पहला कैंपस खोला है जो कि तंजानिया के जंजीबार में खोला गया है, ठीक है। और वहीं सेकंड नंबर पर आईआईटी दिल्ली है, उसने संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी अबू धाबी में अपना कैंपस स्थापित किया है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम, बाघ जनगणना रिपोर्ट 2022, अ, प्रकाशित हुई है जिसमें कि जो कि प्रत्येक चार वर्ष के अंतराल पर जारी की जाती है। सबसे पहला क्वेश्चन तो ये है। उसके बाद इसमें विश्व की कुल जो बाघों की संख्या है उसका 75% भारत में पाया जा रहा है और भारत में अगर कुल टाइगर रिजर्व की हम बात करते हैं तो उनकी संख्या 53 है, ठीक है। और वर्ष 2022 में कुल बाघों की संख्या जो थी वो 3682 है, ठीक है। अगर हम सर्वाधिक बाघों की संख्या स्टेट वाइज बात करते हैं तो सर्वाधिक जो बाघ हैं हमारे वो मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं, दूसरे नंबर पर कर्नाटक है और तीसरे नंबर पर उत्तराखंड है, ठीक है। वहीं अगर टाइगर रिजर्व की बात करें कि सर्वाधिक बाघ कौन से टाइगर रिजर्व में है तो सर्वाधिक बाघ हमारे कॉर्बेट रिजर्व में है जिसकी जो संख्या है वो 260 है जो कि उत्तराखंड में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम, अ, इंडिया, म्यांमार और थाईलैंड राजमार्ग ये अभी निर्माणाधीन है जिसको शॉर्ट में आईएमटी हाईवे भी कहा गया है। भारत के मणिपुर में एक जगह है मोरेह है, ठीक है, वहाँ से ये शुरुआत होगी इसकी, ठीक है। कई बार क्वेश्चन इस टाइप से आ सकता है कि इंडिया म्यांमार थाईलैंड राजमार्ग की शुरुआत भारत में कहाँ से होगी, तो मोरेह मणिपुर में एक जगह है वहाँ से ये शुरू होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम, ग्लोबल फायर, फायर पावर द्वारा सैन्य ताकत रैंकिंग 2023 जारी की गई है जिसमें कि सर्वाधिक सैन्य ताकत अमेरिका की बताई गई है पहले नंबर पर, दूसरे पे रूस, तीसरे पे चीन और भारत का स्थान इसमें चौथे नंबर पर बताया गया है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम, प्रोजेक्ट, ये प्रोजेक्ट कुबेर की हम बात करते हैं तो प्रोजेक्ट कुबेर एक परियोजना है जो कि एसबीआई की एक परियोजना है, ठीक है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की एक परियोजना है ये। नेक्स्ट देखते हैं हम इसमें अंतर्राष्ट्रीय और आर्थिक जगत में क्या-क्या करंट अफेयर रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने फ्रांस और संयुक्त अरब अमीरात की यात्रा की है, ठीक है, 13 जुलाई से 15 जुलाई तक। और फ्रांस के जो सर्वोच्च नागरिक एवं सैन्य सम्मान है Grand Cross of the Legion of Honour, उनसे नरेंद्र मोदी को सम्मानित किया गया है। यह सम्मान पाने वाले वो पहले भारतीय बने हैं, ठीक है। भारत और फ्रांस के बीच रणनीतिक भागीदार का भावी स्वरूप संबंधित दस्तावेज, जिसको कि हॉरिजन 2047 कहा गया है, उसको भी स्वीकार किया गया है। तो कई बार क्वेश्चन आ सकता है कि हॉरिजन 247 क्या है या किस देशों के बीच समझौता है, तो भारत और फ्रांस के बीच एक समझौता हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम ग्लोबल पीस इंडेक्स 2023, यानी कि विश्व शांति सूचकांक जारी किया गया है, जिसमें पहले नंबर पर जो देश है वो आइसलैंड है और भारत का जो स्थान है शांति सूचकांक में वो 126 है, ठीक है। कई बार स्कोर पूछ लिया जाता है तो स्कोर की जो वैल्यू है वो 2.314 है और पिछले साल यानी 2022 के रिस्पेक्ट में अगर हम बात करें तो 9 स्थानों की वृद्धि भारत ने इस इंडेक्स में की है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स, यानी रहने योग्य शहर का एक रैंकिंग जारी की गई है, जिसमें पहले स्थान पर ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना को बताया गया है और भारत के जो शहर हैं दिल्ली और मुंबई, उनकी जो रैंकिंग है वो 141 और 144 बताई गई है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम हेनली पासपोर्ट रैंकिंग 2023, यानी किस देश के पासपोर्ट की जो शक्ति है उसके बेसिस पे रैंक जारी की गई है। तो सिंगापुर का जो पासपोर्ट है वो सर्वाधिक शक्तिशाली बताया गया है और भारत के पासपोर्ट की जो रैंक है वो 80वीं रैंक बताई गई है। नेक्स्ट है इसमें श्रीलंका के राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे की भारत यात्रा हुई है 20 जुलाई से 21 जुलाई 2023। तो कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि भाई श्रीलंका के राष्ट्रपति कौन है, तो रानिल विक्रमसिंघे वहाँ के राष्ट्रपति हैं। उसके बाद है इसमें वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट 2023, ठीक है, ये जारी की गई है। सबसे पहला क्वेश्चन तो ये है कि वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट कौन जारी करता है, तो अंकटाड इसको जारी करता है, यानी कि U N C T A D, United Nation of Conference Trade and Development, ठीक है, ये इसको जारी करता है। और इसके अनुसार बताया गया है कि सर्वाधिक किस देश में एफ डी आई यानी प्रत्यक्ष निवेश जो है वो प्राप्त किया है, तो पहले नंबर पर अमेरिका है इसमें और भारत जो है वो 8वें नंबर पर है, ठीक है। वहीं अगर आउटफ्लो की बात करें हम कि किस देश से बाहर एफ डी I invest हुआ है सर्वाधिक, तो यहाँ भी अमेरिका है और दूसरे नंबर पर जापान है, भारत यहाँ पर 20वें नंबर पर है, ठीक है, दूसरे देशों में इन्वेस्ट करने के रैंकिंग में।
वहीं अगर हम बात करते हैं विभिन्न राज्यों की निर्यात तैयारी सूचकांक ईपीआई इंडेक्स है ये, इसको कहा गया है, ठीक है। तो इसमें पहले नंबर पर तमिलनाडु है और दूसरे नंबर पर महाराष्ट्र और उत्तराखंड की जो रैंक है वो नाइन है इसमें, ठीक है। तैयार राज्यों की निर्यात तैयारी सूचकांक ईपीआई, ठीक है, एक्सपोर्ट प्रिपेयर इंडेक्स, ठीक है। अब नेक्स्ट है इसमें वैश्विक लैंगिक अंतराल रिपोर्ट 2023, ठीक है, यानी कहाँ पर लैंगिक भेदभाव कम है उसके बेसिस पे ये रैंकिंग जारी की जाती है। इसमें भारत का स्थान है 127, ठीक है, वहाँ 126 था, यहाँ पर 127 है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं, ये जो ग्लोबल पीस इंडेक्स था यहाँ पर 126 है और लैंगिक अंतराल में 127 है, ठीक है। तो ये जो रिपोर्ट है विश्व लैंगिक रिपोर्ट, ये किस मानकों के आधार पर जारी की जाती है ये देख लेते हैं थोड़ा सा। आर्थिक भागीदारी और अवसर, शैक्षणिक उपलब्धि, राजनीतिक सशक्तिकरण, स्वास्थ्य एवं उत्तरजीविका, ठीक है, इन मानकों के बेसिस पे इसको जारी किया जाता है, जिसमें भारत की रैंकिंग 127 है। उसके बाद नेक्स्ट है इसमें वैश्विक मोबाइल इंटरनेट रफ्तार 2023, ये भी एक रैंकिंग जारी की गई है जिसमें भारत की 56 रैंक बताई गई है, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें नौवे अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन तो है कि योग दिवस कब मनाया जाता है, तो 21 जून को मनाया जाता है, ठीक है। इस अवसर पर यूनाइटेड नेशन संयुक्त राष्ट्र के मुख्यालय में योग का आयोजन हुआ, जिसमें सर्वाधिक देशों के लोगों ने भाग लिया है और ये एक Guinness book of world record में दर्ज हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम, ये एक बांध है कखोवखा, ठीक है, कखोवखा बांध है जो कि दक्षिण यूक्रेन में स्थित है, ठीक है। हाल ही में चर्चाओं का विषय रहा है क्योंकि इसमें ऐसा बताया जा रहा है कि भाई रूस ने इस पर मिसाइल गिराकर इस बांध को तोड़ दिया और इसमें सात लाख लोग इससे प्रभावित हुए हैं, ठीक है। तो कखोवखा बांध कहाँ पर स्थित है? यूक्रेन में स्थित है। नेक्स्ट है इसमें भारतीय व्यक्ति यूपीआई के माध्यम से कौन-कौन से देशों में डायरेक्ट पेमेंट कर सकते हैं? तो सिंगापुर, नेपाल, भूटान और फ्रांस में यूपीआई के माध्यम से डायरेक्ट पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम आर्टेमिस समझौता, ठीक है, जैसे हॉरिजन समझौता हुआ था भारत और फ्रांस के बीच, तो आर्टेमिस समझौता हुआ है भारत और यूएसए के बीच, ठीक है।
अब नेक्स्ट देखते हैं उसमें खेलकूद से संबंधित घटनाक्रम में क्या क्या हुआ है। तो क्रिकेट विश्व कप 2023 जो है वो तेरहवां विश्व कप है क्रिकेट का, 50 ओवर का, यानी वनडे विश्व कप जिसको कहा जाता है। कुल 10 टीमें इसमें भाग ले रही हैं, जिसका आयोजन भारत में हो रहा है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं हम कि एशिया एथलेटिक चैंपियनशिप 2023, ठीक है, जिसका जो आयोजन है वो बैंकॉक में हुआ है। इसमें 100 मीटर बाधा रेस में स्वर्ण पदक जीता है ज्योति याराजी ने, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं विंबलडन 2023, जिसमें पुरुष विजेता बने हैं कार्लोस अल्काराज और महिला विजेता बनी है मार्करेटा वोड्रासोवा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2024, जिसका जो आयोजन है वो पेरिस फ्रांस में होगा 2024 में, ठीक है। नेक्स्ट कुछ पुरस्कार जो मिले हैं, फ्रांस का सर्वाधिक पुरस्कार सर नरेंद्र मोदी को दिया गया है, ये हमने डिस्कस कर चुके हैं। उसके बाद इसमें ऊर्जा एवं पर्यावरण क्षेत्र का एनी पुरस्कार, ठीक है, एनी अवार्ड है ये, जो कि आईआईटी मद्रास के प्रोफेसर प्रदीप को मिला है। उसके बाद है इसमें कुछ फेमस पुस्तक रही हैं, द हीरो ऑफ कुमायूं, ठीक है, the life of Jim Corbett, ये पुस्तक लिखी है डफ हार्ट डेविस ने। नेक्स्ट है इसमें द गोल्डन ईयर, ये पुस्तक लिखी है रस्किन बॉन्ड ने, और स्मोक एंड एरोज ये पुस्तक लिखी है अमिताभ घोष ने, ठीक है। तो ये the golden the heroes of Kumaon Duff Hart Davis, ठीक है, ये याद रखेंगे हम, और the golden year Ruskin Bond, smoke and arrows Amitav Ghosh. Next हम देखते हैं विविध घटनाक्रम में क्या क्या हुआ है। भारत और भारत ने अमेरिका से एम क्यू नाइन बी, ये एक ड्रोन है, ठीक है, इसको खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट किया है। कई बार क्वेश्चन इस टाइप से आ जाता है कि एम क्यू नाइन बी क्या है, तो ये एक ड्रोन है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं भारतीय क्रिकेट टीम में जो चीफ सेलेक्टर हैं उस पर नियुक्ति की गई है अजीत अगरकर की, ठीक है, भारत के चीफ सेलेक्टर नियुक्त किया गया है इनको। भारत और जापान का समुद्री सैन्य अभ्यास जिसको कि जिमेक्स नाम से जाना जाता है, तो वर्तमान में 2023 में ये विशाखापत्तनम में आयोजित हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं गुजरात के शहर सूरत में दुनिया की सबसे बड़ी इमारत सूरत डायमंड बोर्स, ठीक है, ये बनकर तैयार हुई है। बड़ी का मतलब ऊंची से नहीं है, एरिया वाइज बड़ी है ये। इसका कुल क्षेत्रफल 67 लाख वर्ग फुट है, ठीक है। इससे पहले सबसे जो बड़ी बिल्डिंग थी वो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर थी अमेरिका की।
अब ये दुनिया की सबसे बड़ी बिल्डिंग हो गई है सूरत डायमंड बोर्स। भारत ने वियतनाम को आईएनएस कृपाण उपहार में दिया है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नाटो शिखर सम्मेलन 11 से 12 जुलाई को विनियस लिथुआनिया में हुआ है, ठीक है। इसका जो शिखर सम्मेलन था नाटो का। वर्तमान में हम याद करेंगे कि कुल जो देश हैं वो 31 देश हैं। फिनलैंड इकतीसवां देश बना है और इसकी जो स्थापना है वो 1949 में हुई है और मुख्यालय ब्रुसेल्स बेल्जियम में है, ठीक है। हम नेक्स्ट देखते हैं इसमें पंद्रहवा ब्रिक्स सम्मेलन जो कि अगस्त 2023 में हुआ है, जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में, ठीक है। भारत और मंगोलिया के बीच सैन्य अभ्यास को नोमैडिक एलिफेंट नाम से जाना जाता है। तो वर्ष 2023 का जो अभ्यास है वो जुलाई में हुआ है, ठीक है। तो कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि नोमैडिक एलिफेंट किस किस देशों के बीच का सैन्य अभ्यास है, तो भारत और मंगोलिया। नेक्स्ट देखते हैं, नाइजर दक्षिण अफ्रीका की एक कंट्री है जहाँ पर सेना ने निर्वाचित सरकार को बेदखल करके वहाँ पर कब्जा कर लिया है, ठीक है। तो ये था हमारा सितंबर 2023 का करंट अफेयर। Thank you.